इस एडवेंचरस कहानी की शुरुआत होती है नियो नाम के एक आदमी को दिखाते हुए, जो एक माया जाल के अंदर फंसा हुआ था। नियो ने जब अपनी आंखें खोली तब वो अपने सामने एक छोटी इंडियन लड़की को देखता है। नियो पूछने लगा था कि आखिर मैं हूँ कहाँ पर। तब जाकर वो छोटी बच्ची बताती है कि ये रियल दुनिया और माया जाल की दुनिया के बीच का रास्ता है और अब शायद नियो इसी अलग जगह पर फंस चुका था। नियो पूछता है कि आखिर यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता क्या है। तब जाकर उस इंडियन लड़की ने बताया कि कुछ ही समय में यहाँ पर एक ट्रेन आने वाली है जिसके अंदर हम सब बैठकर माया जाल की दुनिया के अंदर जा सकते हैं। नियो के सारे साथी माया जाल की दुनिया में ही मौजूद थे, इसीलिए अब उसे किसी भी तरीके से उनके पास जाना ही पड़ेगा। अब हमें मॉर्फियस और ट्रिनिटी नाम के नियो के दोस्त दिखाए जाते हैं, जो कि ओरेकल नाम की एक बूढ़ी औरत के पास आ गए थे। मॉर्फियस पूछ रहा था कि आखिर हम नियो को बचा कर कैसे लाए। ओरेकल साफ साफ बताती है कि नियो उस जगह पर मौजूद है जो मशीनी की दुनिया और इंसानी दुनिया के बीच का रास्ता है, यानी कि वहां से बाहर निकलना इतना भी आसान नहीं था। लेकिन फिर भी ओरेकल ने उन सभी को इन्फॉर्मेशन दी कि कैसे वो नियो को जाकर बचा सकते हैं। अब हमें स्टेशन पे दिखाया गया जहां पर नियो उस बच्चे के मॉम एंड डैड से मिलता है। वो तो एक बहुत ही प्यारी इंडियन फैमिली होती है। उस लड़की का फादर नियो को बता रहा था कि हम सब रियल इंसान नहीं है, हम तो इस दुनिया के बनाए गए सिर्फ एक प्रोग्राम है जिनका काम था यहाँ पर आए हुए मुसाफिरों को रास्ता दिखाना। वो आदमी नियो के सामने दुख जताते हुए ये कहता है कि हमारा काम खत्म होने के बाद हमें भी मिटा दिया जाएगा, लेकिन हम दोनों सिर्फ इस लड़की को जिंदा रखना चाहते हैं, इसलिए जो भी हो हम इसकी प्रोटेक्शन करते रहेंगे। अब यहाँ मॉर्फियस, ट्रिनिटी और उसके सारे दोस्त नियो को ढूंढने के लिए रास्ते पर निकल जाते हैं। वो लोग तो जल्द से जल्द काफी लंबा रास्ता तय करते हुए एक ट्रेन के अंदर पहुंचते हैं, जहां पर उन्हें एक बूढ़े आदमी को ढूंढना था। थोड़ा और आगे जाने पर उन्हें वही बूढ़ा आदमी मिल जाता है जिसे कि सभी लोग ट्रेन मैन के नाम से बुलाते थे। ट्रेन मैन ने तो उन्हें देखकर तुरंत ही गोलियां चलाना स्टार्ट कर दिया था। वो लगातार अपनी जान बचाकर भाग रहा होता है और अब ये ट्रेन डायरेक्टली उस प्लेटफॉर्म पर जाकर रुकती है जहां पर नियो इंडियन फैमिली के साथ मौजूद था। ट्रेन आते ही इंडियन फैमिली के तीनों मेंबर्स लगातार ट्रेन के अंदर जाने लगते हैं। नियो भी धीरे धीरे अब उनका पीछा करने लगा था, बट वो जैसे ही ट्रेन के अंदर घुसता ट्रेन मैन ने उसे रोक दिया और एक पंच मार के उसे दीवार में लड़ा दिया, क्योंकि ट्रेन मैन नहीं चाहता था कि नियो अपने दोस्तों के साथ मिले। अब ट्रेन चलने के बाद तीनों फैमिली मेंबर्स उसके अंदर ही बंद हो जाते हैं। ट्रेन अब काफी ज्यादा दूर निकल चुकी थी, इसीलिए नियो ने डिसाइड किया कि वो ट्रैक पर भागते हुए ट्रेन को पकड़ लेगा। पर वो जैसे ही ट्रैक पर भागते हुए एक टनल के अंदर जाता, उसके बाद वो पीछे वाले टनल से वापस उसी प्लेटफॉर्म पे आ जाता। बार बार भागने का ट्राई करने पर भी वो उसी प्लेटफॉर्म पर वापस आ जा रहा था, यानी कि नियो अब एक लूप में फंस चुका है जिसे कि तोड़ पाना उसके बस की बात नहीं। अब यहाँ मॉर्फियस, ट्रिनिटी मैरविन नाम के एक बहुत ही बड़े गैंगस्टर के पास आ जाते हैं, क्योंकि मैरविन ही एक ऐसा आदमी था जो उस दुनिया में ट्रेन भेजते थे और एक वही रास्ता है जिसकी वजह से नियो को माया जाल की दुनिया में लेकर आया जा सकता था।
मैरोविन के अड्डे पर पहुंचने के बाद उसकी कई सारे बॉडीगार्ड्स वहां पर मौजूद होते हैं, लेकिन फिर भी ट्रिनिटी और मॉर्फियस उससे डरते नहीं और मैरोविन के पास जाकर कहने लगते हैं कि अगर तुमने नियो को नहीं बचाया तब मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। वो सिर्फ इतना चाहते थे कि मैरोविन एक और ट्रेन भेजकर नियो को हमारे पास माया जाल में लेकर आ जाए। अब ट्रिनिटी और उसके साथियों का इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस देखने के बाद मैरोविन मान जाता है, जिसके बाद प्लेटफॉर्म पर एक और ट्रेन भेजी गई थी जिसमें कि नियो बैठकर वापस माया जाल में अपने साथियों के पास आ गया था। ट्रिनिटी, मॉर्फियस और उसके ग्रुप के सारे लोग एकदम ज्यादा खुश थे कि उनका नियो एकदम सही सलामत वापस आ चुका है। यहाँ नियो अपनी दुनिया में जाने से पहले ओरेकल से मिलना चाहता था जो कि उसी माया जाल की दुनिया में मौजूद थी। नियो सीधा ओरेकल के घर पर आ जाता है जो उसी इंडियन फैमिली की लड़की के साथ खाना बना रही थी। नियो शॉक हो गया था क्योंकि ये तो ओरेकल नहीं है बल्कि ये तो कोई और है। तब जाकर ओरेकल बताती है कि हमें अपने बॉडी को टाइम टाइम पर चेंज करना होता था क्योंकि इससे ही हम प्रोटेक्टेड रहते थे। दरअसल ओरेकल्स वो होते हैं जो किसी का भी फ्यूचर देखकर बता सकते थे कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन ये बात कुछ दुश्मनों को पसंद नहीं होती, इसीलिए वो लोग चाहते थे कि ओरेकल्स को जड़ से खत्म कर दे और एक भी ओरेकल बचे ना। ओरेकल नियो से पूछती है कि आखिर यहाँ पर तुम किस सवाल का जवाब पता करने आए थे। तब जाकर नियो पूछता है कि आखिरकार मैं किस दुनिया में फंस चुका था जो कि ना रियल थी और ना ही वर्चुअल, और ये सारी चीजें कौन कर रहा है। ओरेकल बताती है कि जिसने भी इस माया जाल को क्रिएट किया था, जब भी उसके अंदर तुम जैसे महाशक्तिमान की एंट्री होती है तो उनके विचारों की बहुत ज्यादा अहमियत होती थी। माया जाल के अंदर ये देखा जाता था कि तुम जैसे महायोद्धा अपना डिसीजन कैसे लेते हो। माया जाल के अंदर अब तक जितने भी पांच योद्धा शामिल हुए थे उन्होंने इंसानियत की हेल्प करने का डिसीजन लिया था, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि तुमने अंदर जाकर खुद का स्वार्थ सोचा, जिससे कि ये पूरा लूप ही टूट गया और इसी वजह से तुम एक ऐसी दुनिया में चले गए जो कि ना रियल थी और ना वर्चुअल। उनके बीच का एक रास्ता था जहां पर सिर्फ आज तुम ही पहुंचे हो। लेकिन अब ओरेकल ने नियो को स्मिथ के बारे में बताया जो वर्चुअल वर्ल्ड में इंसानों को अपनी तरफ बनाते जा रहा था, और अगर नियो ने आगे चलकर अपने सही डिसीजंस नहीं लिए तो शायद ये हो सकता है कि स्मिथ इसी तरीके से वर्चुअल वर्ल्ड पर कब्जा कर ले और उसे डिस्ट्रॉय भी कर दे। अगर ऐसा हुआ तो हमारी असली दुनिया पर भी फर्क पड़ेगा और मशीन्स हमारी दुनिया पर हमला भी कर सकते थे। इसीलिए अब नियो को अब किसी भी तरीके से स्मिथ को रोकना ही पड़ेगा। ओरेकल ने तो अपना फ्यूचर देख लिया होता है, इसीलिए वो नियो को वहां से रवाना कर देती है। कुछ देर के अंदर ही अंदर वहां पर स्मिथ और उसके सारे साथी आ चुके थे। दरअसल स्मिथ ने इन सारे लोगों को वर्चुअल वर्ल्ड में अपने कब्जे में कर लिया होता है, यानी कि जो स्मिथ कहेगा वही सारी ये चीजें करेंगे। स्मिथ ओरेकल के पास आकर ये कह रहा था कि आखिर तुमने फ्यूचर क्यों नहीं देखा? अगर तुमने फ्यूचर देखा होगा तो तुम्हें पहले से ही पता होना चाहिए कि मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ मारने के लिए, फिर भी तुम यहाँ से भागी क्यों नहीं? ओरेकल स्मिथ को सिर्फ इतना जवाब देती है कि हर चीज का एक समय होता है और शायद ये समय तुम्हारा बिल्कुल भी नहीं है। अब हमें यहाँ पर जैन सिटी दिखाई जाती है जहाँ पर मॉर्फियस और उसके सारे टीममेट्स मौजूद थे। वहाँ कमांडर जैन और उसके लोग भी मौजूद होते हैं जो बहुत ही ज्यादा घबराए थे क्योंकि अब मशीनी दुनिया के बहुत सारे रोबोट इंसानों की दुनिया पर हमला करने वाले थे।
अगर ऐसा हुआ तो इंसानी दुनिया के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और कोई भी उन्हें बचा नहीं पाएगा। इसीलिए हमले से पहले ही उन्हें कुछ करना होगा और इन रोबोट्स को किसी भी तरीके से रोकना है। लेकिन प्रॉब्लम की बात यह होती है कि किसी के पास तो कोई प्लान ही नहीं था। तभी सही समय पर वहां नियो आ जाता है, जो कमांडर जेड और मॉर्फियस से कह रहा था कि मुझे प्लीज एक स्पेसशिप दे दो जिससे कि मैं मशीनी दुनिया में जाकर उनसे कुछ बात कर सकूं। बट कमांडर जी इसकी परमिशन नहीं देते क्योंकि उनके पास पहले से ही रिसोर्सेस कम है और उन्हें नियो की वहां नहीं बल्कि इस जगह पर जरूरत थी। लेकिन नियो भरोसा दिखाते हुए ये कह रहा था कि मैं रोबोट्स की दुनिया में जाकर उन्हें समझा सकता हूँ और अगर मेरा प्लान सक्सेसफुल रहा तो इंसानी दुनिया पूरी तरीके से बच जाएगी। हालांकि कमांडर जी उसके ऊपर भरोसा ही नहीं कर रहे थे क्योंकि रोबोट्स की दुनिया में जाकर उन्हें समझा पाना किसी एक सिंपल आदमी के बस की बात नहीं थी। लेकिन फिर भी उसके इतने ज्यादा रिक्वेस्ट करने की वजह से नियो को एक स्पेसशिप दे दी जाती है जिससे कि वो रोबोट्स की दुनिया में जाकर उनसे बातें कर सके। ट्रिनिटी भी नियो की मदद करने के लिए उसके साथ जाने का डिसीजन ले लेती है और अब दोनों ही जल्द से जल्द एक स्पेसशिप में बैठकर लगातार आगे की तरफ बढ़ने लगे थे। लेकिन उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं था कि आगे चलकर उन्हें किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। अब सारे सेटअप होने के बाद नियो और ट्रिनिटी स्पेसशिप को लॉन्च करके लगातार अपने टारगेट की तरफ बढ़ने लगे थे। जब वो दोनों स्पेसशिप में बैठकर आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं तभी स्पेसशिप के अंदर स्मिथ का एक आदमी मौजूद था जो नियो को मारना चाहता था। उस आदमी ने तो सबसे पहले ट्रिनिटी को पकड़ लिया और उसे काफी ज्यादा मारने लगा। उसने तो ट्रिनिटी के गले पर चाकू भी रख दिया होता है। नियो को जब इस बारे में पता चला तब वो उसके पास धीरे धीरे गन लेकर बढ़ रहा था। नियो उस आदमी से कहता है कि प्लीज तुम ट्रिनिटी को छोड़ दो और मुझे लेकर चले जाओ। तभी ट्रिनिटी इस कंडीशन का फायदा उठाती है और उस आदमी को चकमा देकर वहां से निकलती है। नियो और स्मिथ के आदमी में अब लगातार एक लड़ाई होने लगी थी, लेकिन अब अचानक से स्मिथ के उस आदमी ने दो इलेक्ट्रिसिटी से चल रहे वायर्स को लिया और नियो की आंख में ही डायरेक्टली डाल दिया, जिससे कि नियो की दोनों आंखें एकदम से जल जाती हैं। वो आसपास की चीजें एकदम से देख ही नहीं पा रहा था। इस मौके का फायदा स्मिथ का आदमी उठाता है और उसके ऊपर लगातार वार करता है, लेकिन उसे जरा भी अंदाजा ही नहीं था कि नियो के पास तो अजीब तरीके की पावर्स हैं जिससे कि वो अपने अंदर की आंखों से सारी चीजें महसूस कर पा रहा था। नियो लगातार उस आदमी के वार से बचता है और खुद को प्रोटेक्ट करता है और अब जाकर उसने आखिरकार स्मिथ के उस आदमी को ढूंढ लिया और उसे तुरंत ही जान से मार दिया। ट्रिनिटी भी नियो का साथ दे रही थी, लेकिन अब नियो की दोनों आंखें ना होने के कारण वो प्रॉपरली स्पेसशिप नहीं चला पाएगा। ट्रिनिटी ही स्पेसशिप चलाने का जिम्मा अपने कंधों पर लेती है और लगातार आगे बढ़ने लग जाती है। जैसे जैसे वो मशीनी दुनिया के अंदर जा रहे थे उन्हें कई सारी एडवांस स्पेसशिप दिखाई देती हैं जो कि रोबोट्स ने अपनी टेक्नोलॉजी का यूज करके बनाई थी। ट्रिनिटी तो मशीनी दुनिया की इतनी एडवांसमेंट को देखकर एकदम से शॉक रह जाती है, बट।
बट अब नियो और उसे किसी भी तरीके से इस जंग को रोकना था, इसीलिए उन्हें मशीनी दुनिया के अंदर जाना ही होगा। अब हमें यहाँ जेन सिटी में दिखाया गया जहाँ पर पूरे 12 घंटे खत्म हो चुके होते हैं और अब मशीनी दुनिया के बहुत सारे रोबोट्स एक बड़ा सा दरवाजा बनाकर लगातार अंदर घुसने की कोशिश कर रहे थे। मॉर्फियस, कमांडर जी और उसकी पूरी सेना उन रोबोट्स को रोकने की लगातार कोशिश कर रही थी, लेकिन उन रोबोट्स की सेना इतनी ज्यादा एडवांस होती है कि वो अपनी पूरी टेक्नोलॉजी लगाकर इंसानों को मारते जा रही थी। लेकिन कमांडर जी के भी लोग कम नहीं होते, उन्होंने भी इतने टाइम में काफी अच्छे सूट्स बना लिए थे जिसके अंदर बैठकर वो रोबोटिक सेना से लड़ाई करते हैं। वहां पर तो एकदम कांटे की टक्कर हो रही थी। वहां पर तो इंसानों और रोबोट्स के बीच एक घमासान जंग छिड़ चुकी होती है जिसमें कि किसी का भी बचना नामुमकिन था। साफ साफ देखा जा रहा था कि रोबोट्स इंसानों पर हावी होते जा रहे हैं और अगर ऐसा ही चलता रहा तो इंसान पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे। लेकिन कमांडर जी और मॉर्फियस की पूरी सेना अपनी जान लगा रही थी रोबोट्स को रोकने के लिए। अगर ये रोबोट्स माया जाल के अंदर घुसने में कामयाब हो गए तो यहाँ से होते हुए वो असली दुनिया में भी जा सकते थे और अगर असली दुनिया में इनका प्रवेश भी हो गया तो ये सारी चीजों को डिस्ट्रॉय कर देंगे। इंसानियत का तो नामो निशान भी खत्म हो सकता था। इसीलिए वो अपनी जान की कुर्बानी लगा रहे थे उन रोबोट्स को रोकने के लिए। अब हमें यहाँ नियो और ट्रिनिटी को दिखाया गया जो लगातार स्पेसशिप से होकर रोबोटिक्स की दुनिया में पहुंच चुके थे। सामने से रोबोट की एक बहुत ही बड़ी सेना लगातार उनकी तरफ हमला करने के लिए बढ़ रही थी, लेकिन अब यहाँ माया जाल के अंदर नियो के पास अलग अलग टाइप की पावर्स थी जिसे कि उसने कई साल की मेहनत करके सीखा था। नियो अब अपना पूरा ध्यान एक जगह पर केंद्रित करता है और अपना हाथ बढ़ाकर उस पावर को बाहर निकालता है जिससे कि सामने आने वाले रोबोट्स पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होते जा रहे थे। ये पावर इतनी ज्यादा तेज होती है कि स्पेसशिप के चारों तरफ आने वाले रोबोट जलकर भस्म हो जा रहे थे, जैसे कि नियो ने चारों तरफ एक कवच सा बना लिया हो। हालांकि नियो की इस पावर से कई सारे रोबोट्स खत्म हो गए थे, लेकिन कुछ रोबोट्स बड़ी चालाकी से स्पेसशिप के नीचे आकर छुप जाते हैं, जो अब लगातार उसके ऊपर बमबारी करने लगे थे और स्पेसशिप का हाल बेहाल करने लगे थे। नियो की स्पेसशिप अब एकदम खराब होकर डायरेक्टली क्रैश होकर नीचे गिर जाती है। ये धमाका इतना ज्यादा खतरनाक था कि ट्रिनिटी पूरी तरीके से घायल हो चुकी होती है। उसके कई सारे बॉडी पार्ट्स के अंदर सलिए घुस गए थे, यानी कि वो अब नियो की मदद नहीं कर सकती। ट्रिनिटी नियो से कहती है कि इसके आगे का सफर तुम्हें अकेले ही तय करना पड़ेगा। नियो बहुत ही ज्यादा दुखी होता है कि उसकी वजह से ट्रिनिटी की ये हालत हो गई, लेकिन उसे साफ साफ पता था कि अगर उसने जाकर रोबोटिक सेना से बात नहीं की तब ट्रिनिटी के साथ साथ बाकी सारे लोगों की भी हालत ऐसी हो जाएगी। इसीलिए अब नियो बिना कुछ सोचे समझे अपनी सारी पावर्स इकट्ठा करता है और डायरेक्टली चला जाता है उन सारे मशीन्स की सेना के लीडर के सामने। रोबोटिक सेना का लीडर बहुत ही ज्यादा पावरफुल था। उसके अंदर अनलिमिटेड इलेक्ट्रिक चार्ज से लेकर कई सारे मैग्नेटिक पावर्स भी थे, जिससे कि किसी भी प्लेनेट को एक ही बार में डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। लेकिन अब नियो उस लीडर को बताने लगा कि इस माया जाल के अंदर स्मिथ नाम का एक आदमी छुपा हुआ है जो सारे इंसानों को खुद की तरह बनाते जा रहा है।
यानी कि चलते फिरते प्रोग्राम। और रोबोटिक दुनिया में मौजूद सारे रोबोट्स की बैटरी इंसानों के दिमाग के वाइब्रेशन से चलती थी। अगर इंसान इसी तरीके से प्रोग्राम में कन्वर्ट होते जाएंगे तो उनमें कोई मूवमेंट नहीं होगी और आप सभी रोबोट्स के पास एनर्जी जनरेट करने का कोई भी सोर्स ही नहीं बचेगा, जिससे कि रोबोटिक दुनिया की सभ्यता भी एकदम से खत्म हो जाएगी। इसीलिए हमें किसी भी तरीके से स्मिथ को माया जाल में ये सारी चीजें करने से रोकना होगा। नियो अब रोबोटिक लीडर को ये समझा रहा होता है कि अगर इंसान ही नहीं रहेंगे तो आप सभी रोबोट्स के अंदर बैटरी जो जनरेट होती थी उनके दिमाग से वो भी खत्म हो जाएगी और इससे रोबोटिक दुनिया का भी खात्मा हो सकता था। इसीलिए अब नियो रोबोटिक लीडर से एक डील करता है, जिसमें कि वो कह रहा था कि मैं वर्चुअल दुनिया में जाकर स्मिथ को मार दूंगा, लेकिन इसके बदले जेन सिटी और इंसानी दुनिया पर भेजे गए सारे रोबोट्स को वापस बुलाना होगा। बहुत ज्यादा सोचने के बाद रोबोटिक दुनिया का लीडर इस बात के लिए मान जाता है और अब सारी चीजें फिक्स होने के बाद नियो डायरेक्टली चला आया था वर्चुअल दुनिया के अंदर, जिसके अब ठीक सामने स्मिथ खड़ा हुआ होता है। ताज्जुब की बात ये थी कि स्मिथ ने अब तक कई सारे इंसानों को अपने जैसा बना लिया था। लगभग लगभग वहां पर हजार से भी ज्यादा स्मिथ के क्लोन्स खड़े हुए होते हैं जो उसकी बात मानते थे और उसके इशारों पर सारी चीजें करते थे। स्मिथ और नियो एक दूसरे के ठीक सामने खड़े होते हैं लड़ाई करने के लिए। अब देखते ही देखते स्मिथ और नियो के बीच एक घमासान लड़ाई चालू हो जाती है। स्मिथ ने अपने आदमियों से कह दिया था कि हमारी लड़ाई के बीच कोई भी नहीं आएगा। नियो और स्मिथ तो लगातार वर्चुअल दुनिया में उड़ उड़ कर लड़ाई करने लग जाते हैं। इन दोनों की टेक्निक इतनी ज्यादा फास्ट थी कि कोई भी उन्हें खुली आंखों से देख ही नहीं पा रहा था। कभी वो एक जगह पर होते थे तो कभी दूसरी जगह पर। ये वन वी वन लड़ाई कई देर तक चलती है। एक समय पर तो नियो ने मॉर्फियस द्वारा सिखाई गई सारी फाइटिंग टेक्निक का यूज करके स्मिथ को लगभग लगभग काफी डैमेज दे भी दिया था, लेकिन स्मिथ बार बार उसे रिकवर करके दुगनी स्पीड से उसके ऊपर हमला करता है। एक समय ऐसा आया जब स्मिथ ने अपनी पूरी पावर्स इकट्ठा कर ली और जिस तरीके से उसने बाकी इंसानों को खुद के एक नए प्रोग्राम में कन्वर्ट किया था, उसी तरीके से उसने नियो को भी पूरा कंट्रोल किया और अपने जैसा एक नया प्रोग्राम बनाने लगा। नियो के पूरी बॉडी पर एक ब्लैक कलर का लिक्विड चढ़ने लगता है, जो और कोई नहीं बल्कि स्मिथ ही फैला रहा था उसे पूरी तरीके से कंट्रोल करने के लिए, और वो शायद थोड़ी देर बाद इसमें कामयाब भी हो जाता है। नियो तो अब पूरी तरीके से कन्वर्ट हो चुका था स्मिथ के बनाए गए एक नए प्रोग्राम में, जो सेम टू सेम उसके जैसा ही दिखता है। लेकिन स्मिथ ये बात भूल गया था कि नियो इस वर्चुअल दुनिया में एक ग्लिच की तरह आया होता है। यानी जिस तरीके से ओरेकल ने बताया था कि नियो वो महारथी है जो इस वर्चुअल दुनिया के रूल्स को तोड़ सकता है, और इसी वजह से वही लूप टूटा था जो आज तक चलता आ रहा है। यानी कि स्मिथ बाकी लोगों की तरह नियो को अपने इशारों पर नहीं कंट्रोल कर सकता। और अब जाकर नियो ने अपने अंदर बची हुई सारी पावर्स इकट्ठा की और स्मिथ को अपने साथ कंबाइन करके पूरा ब्लास्ट कर दिया, जिससे कि स्मिथ की बॉडी डिटोरिएट होने के बाद वो पूरी तरीके से खत्म हो गया था।
लेकिन दुख की बात यह होती है कि इस धमाके में नियो भी मारा जा चुका है, उसकी भी बॉडी वहां पर कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। ऐसा करते ही स्मिथ द्वारा क्रिएट किए गए सारे प्रोग्राम्स भी आजाद हो जाते हैं, यानी कि उनके ऊपर से स्मिथ का सारा असर ही खत्म हो गया था। वहां जेन सिटी में सभी लोग लगातार रोबोट से लड़ रहे होते हैं और उन्हें लग रहा था कि अब उनकी दुनिया भी खत्म हो जाएगी। तभी अचानक उन रोबोट्स की सेना एकदम से रुक जाती है और वापस अपने मशीनी दुनिया के अंदर जाने लगती है, क्योंकि अब उन रोबोट्स के लीडर को पता चल चुका था कि स्मिथ मारा जा चुका है और नियो के साथ किए गए डील के अंदर अगर वो स्मिथ को मार देगा तब रोबोटिक दुनिया भी बाकी लोगों पर हमला करना बंद कर देगी। इसी वजह से सारे रोबोट्स अपनी दुनिया में वापस लौटने लगते हैं। मॉर्फियस और बाकी लोगों को भी अंदाजा हो गया था कि शायद से नियो ने कर दिखाया है। उसने जैसा कहा था कि वो रोबोटिक लीडर को बात मनवा लेगा, वो शायद उसी के वजह से हुआ है। लेकिन मॉर्फियस बहुत ज्यादा सोचने लगा कि नियो ने आखिर ये सब कैसे किया। उस वर्चुअल वर्ल्ड में जो भी इंसान मौजूद थे वो एकदम खुश हो जाते हैं कि आखिरकार उनके एक बहुत ही चहेते नियो ने ये कर दिखाया। लेकिन आखिरकार उसने सब कुछ ठीक करने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दे दी। सभी लोग नियो की इस बलिदान के लिए सराहना करने लग जाते हैं और इसी तरीके से धीरे धीरे करके वर्चुअल दुनिया और इंसानी दुनिया में शांति छाने लगी थी। वर्चुअल दुनिया की सारी चीजें बैक टू नॉर्मल हो जाती हैं। अब हमें यहाँ ओरेकल और क्रिएटर एक दूसरे से बातें करते हुए दिखाए जाते हैं। क्रिएटर वो था जिसने कि ये सारी चीजें डेवलप की थी वर्चुअल दुनिया के अंदर। क्रिएटर ओरेकल से कहता है कि सारी चीजें अब ठीक हो चुकी हैं, रोबोट्स और इंसान के बीच अब कभी लड़ाई होगी ही नहीं। लेकिन ओरेकल कह रही थी कि जिस तरीके से मैंने फ्यूचर देखा है उसमें कह सकते हैं कि समय आने तक सब कुछ ठीक है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये सब फिर से खराब हो सकता है। अब वो इंडियन लड़की डायरेक्टली ओरेकल के पास आती है और उगते हुए सूरज को देखती है। वो ओरेकल से पूछ रही थी कि नियो वापस आएगा भी कि नहीं। ओरेकल उगते हुए सूर्य की तरफ देखते हुए कहती है कि इसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है कि नियो एक बार फिर से जन्म ले सकता है और इस बार उसकी ताकतें असीमित होंगी। और इसी तरीके से हमारी ये एडवेंचरस कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।